Hello guys, welcome back to Mass Study. दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज की शानदार क्लास में। दोस्तों पैसिव वॉइस एक ऐसा टॉपिक है जो लगभग हर एग्जाम में आता है। और अगर हम पैसिव वॉइस को अच्छे से सीख लें तो मेरे हिसाब से कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा एग्जाम में, क्योंकि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, किसी भी बड़ी एग्जाम में एक एक क्वेश्चन बहुत मायने रखता है। इसलिए आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं पैसिव वॉइस, और आज आपको प्रैक्टिकली सिखाऊंगा पैसिव वॉइस को कैसे ट्रांसलेट करते हैं, कैसे कन्वर्ट करते हैं और कैसे एमसीक्यू में आंसर्स देखकर सही ऑप्शन को चूज करते हैं। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पैसिव वॉइस। आप सबको पता है कि पैसिव वॉइस क्या होता है। तो देखो, मैंने आपको पहले भी बताया है कि वॉइस को दो प्रकार के होते हैं, हर क्लास में आपको बताता हूं। एक होता है आपका एक्टिव वॉइस जिसे हम टेंस कहते हैं, एक होता है आपका एक्टिव वॉइस और दूसरा होता है आपका पैसिव वॉइस। एक होता है क्या होता है आपका एक्टिव वॉइस होता है, दूसरा क्या होता है पैसिव वॉइस होता है। एक्टिव वॉइस को ही क्या कहा जाता है एग्जाम में, टेंस कहा जाता है। पैसिव वॉइस मतलब उसका अपोजिट रूप, अपोजिट फॉर्म को क्या कहा जाता है, पैसिव वॉइस कहा जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आता है, एग्जाम में आपको एक क्वेश्चन दिया जाता है, उसे आपको कन्वर्ट करना होता है। जैसे एक क्वेश्चन आया कि आई टोल्ड यू, अब ये एक्टिव वॉइस है और आपको बोला कि भाई इसे ना पैसिव वॉइस बनाओ, लेकिन सबसे पहले पैसिव वॉइस बनाने से पहले आपको टेंस को पहचानना पड़ता है। टेंस को पहचानना एक आर्ट है। अगर आपने टेंसेस नहीं पढ़े हैं तो पैसिव वॉइस करना बहुत मुश्किल होगा। इसलिए इसके पहले की क्लासेस में मैंने आपको टेंसेस पढ़ाए हैं, जाइए प्लेलिस्ट देखिए, वहां पर आपको मिलेगा टेंसेस, सारे टेंसेस को पढ़िए फिर यहां पर आइए। अब जैसे आपने इसको कन्वर्ट करने की कोशिश की तो आपने देखा कि भाई यहां पर तो ये टोल्ड है, टोल्ड यानी वर्ब का सेकेंड फॉर्म, और वर्ब का सेकेंड फॉर्म कहां पर होता है तो वो एक ही जगह पर होता है, वो होता है आपका पास्ट का इंडेफिनेट। बात समझ में आई, कहां होता है, पास्ट का इंडेफिनेट टेंस होता है, वहां पर वर्ब का सेकेंड फॉर्म होता है। तो जब हमने टेंस को पहचान लिया कि पास्ट का इंडेफिनेट है, तो जब इसे कन्वर्ट करेंगे तो हम क्या करेंगे, वॉज वर लगाएंगे। पैसिव वॉइस में एक एडवांस की हेल्पिंग वर्ब चलती है, तो आई टोल्ड यू में सबसे पहले ऑब्जेक्ट को आगे लाएंगे, तो आप यहां पर ले आए ऑब्जेक्ट को आगे और यू के साथ आपने लगा दिया वर, और सेकेंड फॉर्म भी टोल्ड का टोल्ड ही होता है, तो यू वर टोल्ड यहां पे लगा देंगे बाय, और ये जो आई है इसको लिख देंगे ऑब्जेक्टिव फॉर्म में, सेंटेंस बन गया you were told by me. तो एक्टिव वॉइस क्या था, आई टोल्ड यू, मैंने तुम्हें कहा। पैसिव वॉइस क्या बना, you were told by me, तुम्हें मेरे द्वारा कहा गया। तो इस तरीके से जब हम पैसिव वॉइस कन्वर्ट करते हैं तब हमें क्या करना होता है कि हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। आज मैं आपको पास्ट आज मैं आपको क्या सिखाने वाला हूं, पास्ट टेंस का सारा सारे के सारे past indefinite, past continuous, past perfect, सभी पास्ट टेंस के पैसिव वॉइस बनाना सिखाने वाला हूं। एक लेक्चर में पैसिव वॉइस को कवर करूंगा तो बहुत जल्दी हो जाएगा और कुछ समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैंने तीन से चार लेक्चर बनाए हैं। पहली क्लास आपने प्रेजेंट की नहीं देखी हो तो इसके पहले प्रेजेंट टेंस को कैसे पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करते हैं वो मैंने बताया है। आज मैं आपको सिखा रहा हूं पास्ट टेंस में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो इस चैप्टर को शुरू करूं उसके पहले कुछ बेसिक बातें हमेशा की तरह मैं आपको बता देता हूं। तो पैसेज बनाने के कुछ बेसिक नियम, बस दो मिनट दीजिए बता देता हूं। ये बार बार पढ़ने से रिवीजन होता है। पैसिव वॉइस के रूल्स, क्या क्या रूल्स है भाई, देखिए। नंबर वन रूल क्या है, सबसे पहली बात कि पैसिव वॉइस में सब्जेक्ट की जगह पर ऑब्जेक्ट आ जाता है और उसी प्रकार ऑब्जेक्ट की जगह पर क्या आ जाता है, सब्जेक्ट आ जाता है। ये पहला नियम होता है जो आपको याद रखना है। दूसरा, पैसिव वॉइस में टेंस के अनुसार हेल्पिंग वर्ब बदल जाती है। टेंस के अनुसार क्या बदल जाती है, हेल्पिंग वर्ब बदल जाती है। जो टेंस में रहेगी वो पैसिव वॉइस में नहीं रहेगी। नंबर तीन, पैसिव वॉइस के प्रत्येक सेंटेंस में, किसमें, पैसिव वॉइस के प्रत्येक सेंटेंस में के सभी सेंटेंसेस में वर्ब का कौन सा फॉर्म आता है, तो वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। ध्यान रखना, वर्ब का थर्ड फॉर्म याद होना चाहिए। नंबर फोर, पैसिव वॉइस में क्या होता है, सब्जेक्ट के पहले क्या लगता है, सब्जेक्ट के पहले बाय लगता है। तो ये बेसिक मेजर चेंजेस हैं जो चार नियम है, आपको ध्यान रखना है। जब भी आप पैसिव वॉइस बनाएंगे तो आपको ये चार बातें ध्यान रखनी है। अगर चार बातें ध्यान है तो पैसिव वॉइस आराम से बन जाएगा। ठीक है, एक पैसेज बना के यहीं पर देख लेते हैं। जैसे सेंटेंस आया, एक सेंटेंस हमने लिया, एक्टिव वॉइस है ये, कि she was, she was cooking food. Sentence क्या है, she was cooking food. अब पहले एक्टिव वॉइस को पहचानिए, कौन सा सेंटेंस है ये, कौन सा टेंस है। तो वॉज वर आईएनजी फॉर्म देखा, दिमाग में आया कि सर ये तो पास्ट का कॉन्टिन्यूअस है, और जब हम पास्ट का कॉन्टिन्यूअस बनाते हैं तो वॉज वर का वॉज वर बीइंग हो जाता है। तो ये था आपका एक्टिव वॉइस, मतलब टेंस था। आप बनाएंगे पैसिव वॉइस। पहले फुट को आगे ले आए, आपने क्या बोला कि सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना दो और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट, तो ये ऑब्जेक्ट है, इसको आगे ले आए फुट को, और ये जो सब्जेक्ट है इसको पीछे ले जाओ और बाय लगा दो। तो बाय प्लस क्या हो गया, हर हो गया। अब उसके बाद ये हेल्पिंग वर्ब है ना, उसके साथ एक्स्ट्रा हेल्पिंग वर्ब लगती है। अगर वॉज को वॉज लगाएंगे तो टेंस और पैसिव वॉइस में अंतर क्या बचेगा, इसलिए अंतर बनाने के लिए यहां पर लगा दिया बीइंग। क्या लगा दिया, बीइंग लगा दिया।
और बीइंग के बाद कुक का थर्ड फॉर्म लगा दिया कुक्ड। तो सेंटेंस क्या बना साथियों? सेंटेंस क्या बना? Food was being cooked by her. Sentence क्या बना? Food was being cooked by her, मतलब खाना उसके द्वारा पकाया जा रहा था। तो she was cooking food, food was being cooked by her, इस तरीके से पैसिव वॉइस बनता है। I hope you understood the concept. और ये पूरा का पूरा इन चार नियमों पर बेस्ड था, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो हमारा पहला जो पैसिव वॉइस है वो है पास्ट इंडेफिनिट टेंस, जिसे सिंपल पास्ट भी कहा जाता है। अब देखिए इसमें क्या-क्या बेसिक रूल्स हैं। इस टेंस के पैसिव वॉइस में हेल्पिंग वर्ब वॉज वर के साथ मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। देखिए पैसिव वॉइस में हेल्पिंग वर्ब क्या यूज करेंगे? वॉज वर करेंगे। टेंस में वॉज वर कंटिन्यूअस में आता है, लेकिन पैसिव वॉइस में वॉज वर इंडेफिनिट में आता है। और मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना है। दूसरा, दूसरा में क्या ध्यान रखना है कि आई वी ही she it के साथ क्या लगाएँगे? वॉज लगाएँगे। और वर कहाँ लगाएँगे? वी दे यू के साथ क्या लगा देंगे? वर लगाएँगे। तो ये तो हमने टेंस में भी सीखा है कि जहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट होगा वहाँ पर हम वॉज लगाते हैं, जहाँ पर प्लूरल सब्जेक्ट होता है वहाँ पर हम वर लगाते हैं, ठीक है। यहाँ पर कुछ कन्वर्ट करके भी आपको इन्होंने दिखाए हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं एक्टिव वॉइस का स्ट्रक्चर क्या है। सब्जेक्ट प्लस वर्ब की second form plus object. Passive voice का स्ट्रक्चर क्या है? ऑब्जेक्ट वॉज वर वर्ब की third form by plus subject. Systematic समझते हैं। देखिए पैसिव वॉइस पढ़ रहे हैं तो हमने हेडिंग डाल दी पैसिव वॉइस। टॉपिक का नाम क्या है? तो टॉपिक का नाम है पास्ट इंडेफिनिट। तो हमने यहाँ पे लिख दिया पास्ट इंडेफिनिट। हेल्पिंग वर्ब क्या है? तो पहले हम टेंस की हेल्पिंग वर्ब देखेंगे। एक्टिव वॉइस का स्ट्रक्चर क्या होता है उससे क्लियर हो जाता है। एक्टिव वॉइस मतलब सब्जेक्ट पे बेस्ड कोई सा भी सेंटेंस। तो एक्टिव वॉइस में सीधा वर्ब की सेकेंड फॉर्म आती है और यहाँ पर आ जाता है आपका ऑब्जेक्ट। लेकिन जब आप पैसिव वॉइस बनाते हैं तो उल्टा हो जाता है, ऑब्जेक्ट आगे आ जाता है। अच्छे से लिखेंगे, फिर वॉज वर लगाते हैं, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं, बाय लगाते हैं और सब्जेक्ट पीछे आ जाता है। ये आपका स्ट्रक्चर होगा एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस का, ठीक है। एक एग्जांपल करके देखते हैं। जैसे एक सेंटेंस आया, एक एक्टिव वॉइस आया कि she wrote a letter.
अब इसको आपको एग्जाम में बोला गया कि भाई इसको पैसिव वॉइस बनाओ। सबसे पहले आपने देखा कि सर ये तो वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगा हुआ है, वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगा है तो ये कौन सा टेंस हुआ, पास्ट इंडेफिनिट। तो हमें वॉज वर लगाना है पैसिव वॉइस में, बस इतना ध्यान रखना है। बाकी कॉमन प्रोसेस क्या है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का प्लेस बदलना और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाना। तो पहले प्लेस बदल दीजिए, अ लेटर आगे आ जाएगा और यहां पर चूंकि सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वॉज लगा देंगे। उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म, राइट का थर्ड फॉर्म होता है रिटर्न, बाय लगाया और इस शी को उल्टा बना के क्या बना देंगे, ऑब्जेक्ट। तो यहां पर हो जाएगा बाय हर। तो सेंटेंस क्या बना, a letter was written by her, पत्र उसके द्वारा लिखा गया। इस तरीके से कॉमन प्रोसेस फॉलो होगी। एक और सेंटेंस करके देखते हैं। एक एक्टिवाइज आपको आता है, दे प्लेड क्रिकेट। सिंपल सा सेंटेंस है, आगे जाके हम कठिन भी लेंगे, आप चाहो तो खुद भी ट्राई कर सकते हो। सेंटेंस है दे प्लेड क्रिकेट। सेंटेंस क्या है, दे प्लेड क्रिकेट। बनाइए पैसिव कैसे बनाएंगे, तो यहां पर सबसे पहला काम क्या करना है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का प्लेस बदल देना है। क्रिकेट को आगे ले आइए, फिर लगाया वॉज। हमने वॉज क्यों लगाया, क्योंकि क्रिकेट एक सिंगुलर सब्जेक्ट है। क्रिकेट वॉज, अब यहां पर प्ले का थर्ड फॉर्म सेकंड फॉर्म सबका सेम ही होता है, प्लेड बाय, इसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म क्या होगा, दे का, तो दे का ऑब्जेक्टिव फॉर्म हो जाएगा आपका देम। इतनी सी बात आपको ध्यान रखना है, सिंपल है, बहुत सिंपल है, आसान है, कुछ भी कठिन नहीं है। अगर सिंपल फॉर्मूला इस्तेमाल करोगे तो बन जाएगा। चलिए कुछ सेंटेंसेस की प्रैक्टिस कर लेते हैं। अब यहां भी देखोगे ही सोल्ड अ कार, ठीक है, सेंटेंस क्या है एक्टिव वॉइस का, ही सोल्ड अ कार, तो ये एक्टिव वॉइस हो गया। पैसिव वॉइस देखिए, a car was sold by him, ये कार आगे गई, यहां पर देखो ये कार आगे गई और ही का बाय हिम हो गया। सोल्ड का थर्ड फॉर्म सोल्ड ही होता है, एक्स्ट्रा ऐड हमने क्या किया, वॉज ऐड कर दिया, तो a car was sold by him. Second sentence देखिए, ही सॉल्व द सम, उसने सम को सॉल्व किया, तो ये द सम चला गया आगे और ही का हो गया बाय हिम, तो क्या बना, the sum was sold by him. बहुत सिंपल है, कुछ भी कठिन नहीं, और एग्जाम में यही वाला आता है। चलिए थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं। Practice questions. Question number 1, मान लीजिए आपको एग्जाम में एक सिंपल सा सेंटेंस आता है, वी met them, हम उन्हें मिले। एग्जाम में आपको क्वेश्चन बोला गया कि वी मेट देम और आपको चार ऑप्शंस दे दिए गए। ऑप्शंस इस प्रकार से आपके होंगे। Option number one A, they met us. Option number B, they were meet by us. Option number C, they were met by us. Option number C, they met we. चलिए कौन सा आंसर करेक्ट है बताइए। Which answer is right? Which answer is right बताइए। The thing is very simple guys, मैंने आपको बताया है जब भी अगर कोई ऑप्शंस आ गए चार और फिर क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है तो ऑप्शन बाहर करना सीखो। भाई ये वी जाएगा पीछे, भाई पैसिव वॉइस में क्या करते हैं, what is the basic rule? We को पीछे ले जाएँगे, देम को आगे लाएँगे। तो वी पीछे जाएगा तो क्या हो जाएगा, वी का अपोज ऑब्जेक्टिव फॉर्म आएगा अस। यहां पर भी अस है, यहां पर भी है, यहां पर भी, यहां पर नहीं है, तो ये वी तो बाहर हो गया क्योंकि वी का वी नहीं आएगा। और वी का उल्टा क्या होगा, बाय अस, तो यहां पर बाय नहीं है तो ये ऑप्शन भी बाहर हो गया। मतलब ऑप्शन ए ऑप्शन डी तो ऑप्शन ही नहीं है। अब हमें जो आंसर लिखना है कहां से लिखना है, बी और सी में से। अब इसको देखो, दे का उल्टा क्या होगा, देम, दे होगा। अब दे का उल्टा क्या होता है, दे का ऑब्जेक्टिव फॉर्म देम होता है, है ना। जैसे यू का यू होता है, ही का हिम होता है, दे का देम होता है। तो यहां पर ये देवर ये देवर दोनों सही है। तो फिर हम क्या करेंगे, देखेंगे कि हेल्पिंग वर्ब क्या लगेगी। ये कौन सा टेंस है, पास्ट इंडेफिनिट, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, मीट का सेकंड फॉर्म मैट होता है, थर्ड फॉर्म भी मैट ही होता है, तो थर्ड फॉर्म मैट लगा होना चाहिए। अब यहां पर मीट लगा दिया तो आंसर ये वाला राइट हो गया। अब हम इसे कन्वर्ट करके देखेंगे, बना के भी देखेंगे। देखिए वी मेट देम, ये दे का उल्टा, देम का उल्टा क्या हो जाएगा, दे हो जाएगा। तो सब्जेक्ट हमारा है दे, दे के साथ क्या आ जाएगा, वर, वर्ब की थर्ड फॉर्म मैट और बाय लगा के वी का उल्टा क्या हो जाएगा, अस। सेंटेंस क्या बन गया, they were met by us, they were met by, ये वाला थर्ड वाला, दे वर मेट बाय अस, ये वाला आपका ऑप्शन हो जाएगा। समझ में आया? बहुत सिंपल है, कठिन कुछ भी नहीं है। एक बार और ट्राई करके देखते हैं। अब मान लीजिए आपको एग्जाम में, पहले हम इसका सिंपल क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, कि आपको नेगेटिव क्वेश्चन आ गया, I did not, I did not see you, मैंने तुम्हें नहीं देखा। अब सीधा पहले तो इसको ऐसा बोला कि भाई इसे ना डायरेक्टली चेंज करो, change into voice. Passive voice लिखने के बजाय कभी-कभी वॉइस लिख देता है, चेंज इनटू वॉइस। तो समझ जाना वॉइस मतलब अगर एक्टिव है तो पैसिव बनाना है, पैसिव है तो एक्टिव बनाना है। चलिए यू को आगे ले आइए तो आंसर लिखेंगे, यू आगे आ जाएगा और आई चला जाएगा पीछे, तो आई चला गया पीछे तो हमने लगा दिया बाय आई का उल्टा मी हो गया। अब डिड नॉट है ना, तो हमारा पैसिव वॉइस भी नेगेटिव बनेगा, तो यू के साथ क्या आ जाएगा वर, तो यू वर नॉट, और सी का थर्ड फॉर्म हो जाएगा सीन। सेंटेंस क्या बना, you were not seen by me, है ना, I did not see you, you were not seen by me, इस तरीके से हमारा सेंटेंस बन जाएगा। अब इसी प्रकार अगर आपको इंट्रोगेटिव आ जाए तो आपको क्या बनाना है, आपको इंटेरोगेटिव बनाना है। क्या इंट्रोगेटिव बनाना है, पैसिव वॉइस, ठीक है। चलिए अब हम एक एमसीक्यू वाला क्वेश्चन करके देखते हैं। मान लीजिए कि एमसीक्यू में क्वेश्चन इंटरोगेटिव आ गया। For example, did he, did he miss you question mark, and चार ऑप्शन है, आपको पैसिव वॉइस बताना है इसका correct. Option A, was you missed by him, option B, were you missed by him, question mark सभी में आएगा। Option C, were he miss you, and option D, were he, were you being missed by him. तो यहां पर काफी उलझा दिया आपको, फटाफट इसका आंसर बताइए।
फटाफट आंसर बताइए। देखिए चलिए आपने अपना आंसर चुन लिया होगा, आप सब लोग पढ़े लिखे हैं, ठीक है। चलिए देख लेते हैं which is the right answer. बहुत आसान है, ये हमारा क्वेश्चन है। आप देखो हेल्पिंग वर्ब का आगे तो आना ही है, क्योंकि हेल्पिंग वर्ब अगर आगे दी एक्टिव वॉइस में तो पैसिव वॉइस में भी आगे आएगी, सब में आगे है। अब हमें क्या देखना है, ही का क्या होगा, बाय हिम होगा, तो जो वाला ऑप्शन बाय हिम होगा वो हमारा ऑप्शन रहेगा। यहाँ पर बाय यू है, बाकी तीनों में बाय हिम है। अब ये यू आगे जाएगा तो क्या रहेगा, यू ही रहेगा, तो यहाँ भी यू है, यहाँ भी यू है, लेकिन यहाँ ही दे दिया तो ये भी बाहर हो गया। तो ऑप्शन ये वाला पूरा कंप्लीटली ही गलत है। अब हमें इसको क्या करना पड़ेगा कि भाई डिड है, ये यू है, तो यू के हिसाब से आगे क्या आना चाहिए, वर, क्योंकि यू के साथ तो वर लगता है, पर यहाँ पर वॉज आगे है तो ये भी बाहर हो गया, ये भी ऑप्शन खत्म हो गया। अब बचा ऑप्शन बी या फिर डी, तो हम इसको कन्वर्ट करके देख लेते हैं। भाई सबसे पहले क्या होगा, यू है तो हमने यू लिखा, दिख रहा है आप लोगों को, ओके। अब यू के हिसाब से हेल्पिंग वर्ब वर आगे आ जाएगी, वर आगे आ गई। अब वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना पड़ेगा, मिस का थर्ड फॉर्म क्या होगा, मिस्ड होगा, और बाय हिम हो जाएगा, यहां पर लगा दिया बाय हिम, ही का बाय हिम हो गया। तो were you missed by him, कौन सा आंसर सही है, were you missed by him, were you being, यहां बीइंग लगा दिया, बीइंग तो कंटिन्यूअस की हेल्पिंग वर्ब है, तो आंसर डी वाला सही होगा। तो ये वाला आंसर हमारा क्या होगा, सही होगा, ठीक है। इस तरीके से हम कोई सा भी सेंटेंस आ जाए, we can easily convert passive voice into active voice, active voice into passive voice. चलिए अगला देख लेते हैं। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है पास्ट कॉन्टिन्यूअस। कौन सा है, पास्ट कॉन्टिन्यूअस। अब पास्ट कॉन्टिन्यूअस मतलब क्या, दिमाग में सिंपल रखना है कि जहां पर वॉज वर आएगा एक्टिव वॉइस में, वहां पर वॉज वर के साथ पैसिव वॉइस में बीइंग लगा देना है, हेल्पिंग वर्ब सेम रहेगी। इंडेफिनिट में क्या था, डिड या वी टू की जगह पर वॉज वर लगाया, लेकिन पैसिव वॉइस में वॉज वर की जगह पर वॉज वर ही लगाते हैं, पर बीइंग ऐड कर देते हैं, बाकी सारे नियम वही रहते हैं। इस टेंस में पैसिव वॉइस में वॉज बीइंग या वर बीइंग के साथ मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। आई ही she it के साथ वॉज लगाते हैं, यू वी देवी के साथ या प्लूरल वर्ब के साथ क्या लगाते हैं, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ वर लगाते हैं, ठीक है। यहां पर आपको करके भी दिखाया है, देखिए subject plus was were plus verb की फोर्थ फॉर्म ऑब्जेक्ट, ये एक्टिव वॉइस है तो टेंस के हिसाब से आएगा। पैसिव वॉइस में ऑब्जेक्ट आगे आ जाएगा, वॉज वर के साथ बीइंग लगा देंगे, फिर वर्ब की third form by plus subject, ठीक है। जैसे यहां पर ही वॉज प्रिपेयरिंग टी, तो tea was being prepared by him. ये एग्जाम्पल थोड़ा सा हमने देख लिया नोट्स के हिसाब से। चलिए प्रैक्टिकली करके देखते हैं, सिस्टमेटिक पढ़ते हैं। तो पहला हमारा टॉपिक क्या है, पैसिव वॉइस। पैसिव वॉइस में क्या पढ़ने वाले हैं, तो पास्ट, पास्ट कॉन्टिन्यूअस पढ़ने वाले हैं।
अब दोनों के एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस के स्ट्रक्चर्स हमें याद होने चाहिए। एक्टिव वॉइस में क्या होता है, सब्जेक्ट आगे आता है, फिर वॉज वर लगाते हैं, वर्ब की फोर्थ फॉर्म आती है और ऑब्जेक्ट आ जाता है। ये सिंपल हो गया। पैसिव वॉइस में थोड़ा चेंजेस आ जाता है। पैसिव वॉइस में क्या होता है, ऑब्जेक्ट आगे आ जाता है, वॉज वर प्लस बीइंग आ जाएगा। ये बीइंग का ध्यान रखना है। वर्ब की फॉर्म चेंज हो गई, वर्ब की फॉर्म थर्ड फॉर्म हो गई, प्लस लास्ट में बाय आएगा और सब्जेक्ट आ जाएगा। ठीक है, एक क्वेश्चन करके देखते हैं, समझ में आ जाएगा। एक क्वेश्चन हमने लिया, question number 1, he was cutting trees, वह पेड़ों को काट रहा था। पैसिव वॉइस बनाएँगे तो ट्रीज को आगे ले लीजिए। अब देखिए यहां पर एक बात आपको ध्यान देना है, and you have to keep in mind, exam देने जाओ तो पूरा एक्टिव रहो। एग्जाम में अगर थोड़ा सा भी थॉट इधर उधर का आया तो गलती कर दोगे। यहां पर ही के हिसाब से क्या लगा था, वॉज लगा था, तो आप भी यहां पे वॉज लगाओगे नहीं, आप ऑब्जेक्ट को आगे लाए हो तो ऑब्जेक्ट के हिसाब से वर लगाना पड़ेगा। ऑब्जेक्ट में क्या है, अब ये हमारा ट्रीज ऑब्जेक्ट आगे आ गया तो ये बहुवचन है, तो यहां पे वर लगाना पड़ेगा। क्या लगाना पड़ेगा, वर। तो ट्रीज वर और बीइंग लगा देना क्योंकि बीइंग लगता है, और कट का थर्ड फॉर्म कट होता है, तो trees were being cut by, और ही का क्या हो जाएगा, हिम हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? चलिए करिए फटाफट। हो गया, हो गया। चलिए एक सेंटेंस और देख लेते हैं, फिर प्रैक्टिस करेंगे। They were, they were learning English, वे इंग्लिश सीख रहे थे। कैसे बनाएंगे पैसिव वॉइस? तो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट क्लियर हो जाता है तो पैसिव वॉइस बन जाता है। तो पैसिव वॉइस बनेगा इसका, English was being, यहां पर वर लगा था क्योंकि सब्जेक्ट हमारा प्लूरल था, यहां पर इंग्लिश सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए वॉज लगाया। इंग्लिश वॉज बीइंग और लर्न की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी, लर्नड बाय दे का हो जाएगा आपका देम। तो ये आपका सिंपल सेंटेंस बन गया। ठीक है, आसान है, I think it is not difficult, बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है, कर लोगे आप। चलिए कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन करके देखते हैं। Put the heading practice question. आपको चार ऑप्शन दूंगा, आपको सही ऑप्शन को पहचानना है और आंसर टिक करना है। ये रहा आपका question. He was not creating a new idea, creating a new idea. And आपके ऑप्शन इस प्रकार हैं। सिंपल है, मैंने नेगेटिव बोल दिया, ही वॉज नॉट बोला ना मैंने, तो यहाँ पे नॉट भी लगा दो आप, पूरा ही बना देता हूँ, ठीक से लिख देता हूँ। He was not creating a new idea. Passive voice में सब एक्टिव वॉइस नेगेटिव है तो पैसिव वॉइस में नेगेटिव होना चाहिए। And options are as follows. New idea was not being created by him. ये पहला ऑप्शन, कई लोगों को तो पहला आंसर ही लग रहा होगा, लेकिन गलती है, ढूंढो। Option B, a new idea was created by him. Option C, a new idea was being created by him. And the last option is a new idea was not being created by him. चलिए बताइए आपका सही जवाब क्या होगा? What would be your right answer? What would be your right answer? सही जवाब क्या होगा? मैंने आपको कहा था कि बेसिक चीजों को पकड़ो एमसीक्यू का आंसर देते समय। सबसे पहली बात है कि हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, वो आगे जाएगा, तो ऑब्जेक्ट है अ न्यू आइडिया। तो जिस ऑप्शन में ये अ न्यू आइडिया पूरा आगे गया है वही हमारा ऑप्शन होगा। यहां पर न्यू आइडिया है, आर्टिकल अ नहीं लगाया है, इसलिए ये ऑप्शन बाहर हो गया। बाकी यहां भी न्यू आइडिया है, यहां भी न्यू आइडिया है, यहां भी, तीनों ऑप्शन है। अब ये ही है, ये पीछे जाएगा तो बाय हिम हो जाएगा, तो यहां भी बाय हिम है, यहां भी है, यहां भी है और यहां भी है, सभी ऑप्शन में बाय हिम है। अगर हमारा एक्टिव वॉइस नेगेटिव है तो पैसिव वॉइस क्या होगा, नेगेटिव होगा। यहां पर नॉट है लेकिन ये तो बाहर हो गया, यहां पर भी नॉट नहीं है तो बी में भी नॉट नहीं है और सी में भी नॉट नहीं है, दोनों जगह नॉट नहीं लगा है, इसलिए आंसर सीधा ही आ गया, मतलब बिना कन्वर्ट किए ही हमारा आंसर आ गया। आंसर क्या होगा, a new idea was not being created by him. बना के देख लेते हैं। देखिए ऑब्जेक्ट क्या है, अ न्यू आइडिया, तो अ न्यू आइडिया आगे गया, सिंगुलर है तो वॉज लगा दिया, ही क्या पीछे जाएगा तो बाय हिम हो जाएगा, और नेगेटिव नॉट है तो वॉज के बाद नॉट हमने भी लगा दिया, बीइंग लगा दिया क्योंकि कॉन्टिन्यूअस टेंस में बीइंग लगता है, है ना, हमने स्ट्रक्चर में यहाँ पर देखा था object plus was were plus being, इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर was not being created by him और क्रिएट का थर्ड फॉर्म क्रिएटेड होगा। यहाँ पर आईएनजी फॉर्म था क्योंकि ये सेंटेंस कॉन्टिन्यूअस का था। I hope you understood the options. चलिए यहाँ कुछ हम पास्ट परफेक्ट देख लेते हैं फटाफट। पास्ट परफेक्ट टेंस क्या होता है, जिसमें वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। तो इस टेंस में पैसिव वॉइस में हैड बीन आता है और मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। स्ट्रक्चर देखेंगे, subject plus had plus verb की थर्ड फॉर्म ऑब्जेक्ट, और उल्टा बना देंगे पैसिव वॉइस में तो object plus had plus been plus verb की third form by plus subject. Simple है। यहां पर कुछ प्रैक्टिस सेंटेंसेस आपको दे रखे हैं। आई हैड रेड बुक, तो इसका बनाया है the book had been read by me, तो रीड का थर्ड फॉर्म रीड ही होता है। I he had already finished the lesson, the lesson had been already finished, simple है, ठीक है। चलिए हम इसको पढ़ के देख लेते हैं। हमने डाल दी हेडिंग पैसिव वॉइस, टॉपिक का नाम क्या है, पास्ट परफेक्ट।
दोनों के स्ट्रक्चर लिखेंगे तो इससे हमें देखो स्ट्रक्चर लिखने का फायदा यह है कि टेंस की भी प्रैक्टिस हो रही है। टेंस में क्या होता है, सब्जेक्ट आता है, हेड आता है, वर्ब की third form and then object. यहीं पर पैसिव वॉइस की अगर हम बात करें तो पैसिव वॉइस में ऑब्जेक्ट आगे आता है और हेड का हो जाता है आपका हैड बीन। वर्ब की थर्ड फॉर्म यहां भी रहेगी और by, by plus subject last में आ जाएगा। मैंने आपको पहले भी बताया है कि हर जगह सब्जेक्ट नहीं आता है, कहीं कहीं पर सब्जेक्ट नहीं भी लगाते हैं, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन करके देखते हैं। यहां पर देखते हैं, एक्टिव वॉइस आपको आ गया, शी हैड ड्रंक वाटर, उसने पानी पी लिया था। इसका आपको बनाना है पैसिव वॉइस। पहले आप ट्राई करना चाहेंगे, देखिए बहुत ही सिंपल है, पास्ट में परफेक्ट का उसके बाद तो बनता नहीं है, अरे भाई परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का तो बनता नहीं है ना, तो बहुत ही सिंपल है, कोशिश करिए उल्टा कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। अगर आपको हेल्पिंग वर्ब का चार्ट चाहिए तो मैंने चार्ट पहले ही बनवा दिया है, पहले लेक्चर देखोगे उसमें चार्ट ही बनवाया था पैसिव वॉइस का। उल्टा कर दीजिए, देखिए वाटर आगे आ जाएगा और हैड का हो जाएगा हैड बीन, तो वाटर आगे आ गया, हैड का हैड बीन हो गया, और ड्रंक का थर्ड फॉर्म ड्रंक ही होता है, और शी का उल्टा हो जाएगा बाय हर। तो water had been drunk by her, she had drunk water, water had been drunk by her. दो बार बोल के देखेंगे तो ज्यादा दिमाग में सेट हो जाएगा। परफेक्ट में एक फायदे की बात यह होती है कि एक्टिव वॉइस में ही वर्ब का थर्ड फॉर्म दिया होता है, तो आपको एक्स्ट्रा हेडेक नहीं लेना है कि मुझे वर्ब का थर्ड फॉर्म कहां से लाऊं मैं, ठीक है। एक और क्वेश्चन करके देखते हैं। Active voice, Rahul had open the door, ठीक है, पैसिव वॉइस बनाओ इसका, बहुत ही सिंपल सेंटेंस दे दिया हमने, Rahul had open the door बनाइए। देखिए द डोर को आगे ले आइए, the door had been open by Rahul. नाम को चेंज नहीं करना है, हम किसी प्रोनाउन को कब चेंज करते हैं, इसको चेंज नहीं करना है, है ना। हम प्रोनाउन को कब चेंज करते हैं, जब वो सात प्रोनाउन में से कोई एक प्रोनाउन होती है, जैसे ही, शी, इट, इनको चेंज करते हैं। चलिए आपको कंसेप्ट समझ में आ गया होगा, कुछ क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं। आपको एक क्वेश्चन दूंगा, चार ऑप्शन दूंगा।
अगर आपको ये क्वेश्चन आ गया तो समझो कि हमारा काम कंप्लीट हो गया है। She had not deceived me. Option number A, I was not deceived by her. Option number B, I had not been deceived, यानी धोखा देना होता है, deceived by her. She had been deceived by me. And option number D, I had been deceived by her. चलिए बताइए भैया, फटाफट राइट आंसर्स बताइए, सोचिए, ऑप्शन बाहर करिए, ऑप्शन बाहर करिए फटाफट। कर दिया? चलिए देखिए, ये मी आगे जाएगा तो क्या बन जाएगा? आई बन जाएगा। यहाँ पे शी है, ये ऑप्शन बाहर हो गया। ये शी पीछे जाएगा तो क्या बन जाएगा? बाय हर बन जाएगा, by her, by her, by me है यहाँ पर, तो तीसरा ऑप्शन फिर गलत हो गया, मतलब ये पूरा ऑप्शन गलत हो गया, बाकी तीनों सही है। पै-, अगर एक्टिव वॉइस नेगेटिव है तो पैसिव वॉइस क्या होगा? नेगेटिव होगा। एक्टिव वॉइस अगर नेगेटिव है तो पैसिव वॉइस क्या होगा? नेगेटिव होगा ना भाई। तो यहाँ पर भी नॉट लगा, यहाँ भी लगा, यहाँ नॉट नहीं लगा है, यहाँ भी नॉट नहीं लगा है, तो ये ऑप्शन भी बाहर हो गया। अब बचा आंसर क्या? ए और बी। अब बना लीजिए, तो देखिए शी तो ये आई आगे आ जाएगा, आई के साथ हैड का हैड बीन लग जाएगा, पर यहाँ तो वॉज लगा हुआ है, वॉज तो हेल्पिंग वर्ब ही नहीं होती क्योंकि हम बात कर रहे हैं पास्ट परफेक्ट की, तो वॉज कहाँ से आ गया? आंसर बी होगा। कंफर्म करने के लिए हम चेकआउट भी कर सकते हैं कि भाई मी का उल्टा आई हुआ, आई के साथ हैड नॉट बीन लगाया क्योंकि यहाँ पे हैड नॉट था, तो हैड नॉट बीन, डिसीव का थर्ड फॉर्म डिसीव वैसा का वैसा, और शी का उल्टा हो गया बाय हर। समझ में आया कि नहीं आया? बहुत आसान है, कुछ भी कठिन नहीं है। Ultimately I want to tell you one thing, आपको एक चीज मैं क्लियर करना चाहता हूं कि बस थोड़ा सा लॉजिक लगाना है, अगर थोड़ा सा लॉजिक लगा लिया तो काम आपका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, इसकी ऐसे प्रैक्टिस करने के बजाय आप ना इसकी ऐसे प्रैक्टिस करिए, चेंज करने वाली। कोई क्वेश्चन आता है आप उसको चेंज करिए और इंटरोगेटिव सेंटेंस लिए और मजा आएगा। जैसे had you, had you spoken English, अब ये कौन सा सेंटेंस है? This is interrogative sentence. जब आप इंटरोगेटिव का पैसेज बना लेंगे तो एक कमांड आ जाएगी आपके ऊपर। क्या आ जाएगी? You will have a command over English. क्या यार मैंने इंटरोगेटिव बनाया, सिंपल तो बहुत आसानी से बना लो, क्योंकि यहां पर ना आपको सोचना पड़ता है कि भाई मुझे इंग्लिश को आगे तो ले जाना है, लेकिन इंग्लिश के हिसाब से हेल्पिंग वर्ब को भी आगे ले जाना है। तो जैसे ऑब्जेक्ट आपका इंग्लिश है तो आप इंग्लिश को आगे लाए, तो आपको यहां पर हैड को आगे रखना पड़ेगा। अब हैड आगे गया तो बीन को नहीं भूलना है, बिन। तो had English been spoken by you का थर्ड फॉर्म क्या होना चाहिए? यू होना चाहिए, और क्वेश्चन मार्क भी लगाना है। तो कितना अजीब लग रहा है, had you spoken English, had English been spoken by you, बड़ा अजीब लग रहा है बोलने में, लेकिन आंसर क्या है? आंसर करेक्ट है। तो हमें मेनली क्या क्या, जब आप पैसिव वॉइस को कन्वर्ट कर रहे हो, क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, अगर आपके पास ऑप्शंस आ रहे हैं तो तो टेंशन ही नहीं है, ऑप्शन सारे बाहर हो जाते। अगर ऑप्शंस नहीं आ रहे आपके पास तो फिर आप चेंज करके देख लीजिए। लेकिन मैं ये चाहता हूं कि अगर एग्जाम में आपके पास टाइम है तो ऑप्शन टिक करने के बाद भी कन्वर्ट जरूर करें, उसे चेंज जरूर करें। समझ में आया? अभी पैसिव वॉइस में बहुत सारे लेक्चर्स होने वाले, क्योंकि मैं एडवांस लेवल के पैसिव वॉइस ही पढ़ाऊंगा। पैसिव वॉइस में हम देखेंगे इंपरेटिव सेंटेंसेस के पैसिव वॉइस कैसे बनाते हैं, मॉडल्स के पैसिव वॉइस कैसे बनाते हैं, ये सारे सेंटेंसेस पैटर्न आएंगे। पहले हम तीन से चार लेक्चर में इनको कवर करेंगे, किनको? ये प्रेजेंट के, पास्ट के और फ्यूचर के। तो अगले लेक्चर में हम क्या कवर करने वाले हैं? अगले लेक्चर में हम कवर करेंगे फ्यूचर के दोनों, और उसके बाद हम क्या करेंगे आगे फिर इंपरेटिव सेंटेंसेस है, मॉडल्स है। तो सात आठ, मतलब समझो कि छह से सात क्लासेस हमारी होगी पैसिव वॉइस की।
अगर आपको ये क्लासेस छोटी लग रही हो तो दो क्लासेस एक साथ भी देख सकते हैं, है ना। अगर आपने ऐप पर ये कोर्स ज्वाइन किया है तो वहां पर आपको टेस्ट मिल जाते हैं, है ना, आपको Practice Sheets मिल जाती है। तो ऐसा तो कोई बाउंडेशन है नहीं कि अभी एक ही देखना है, आप एक साथ दो तीन क्लासेस भी कवर अप कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू टाइम, ठीक है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आज की क्लास आपको समझ में आई होगी। online classes अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, घर बैठे इंग्लिश सीखना चाहते हैं, तो ये हमारे कोर्सेज की जानकारी है। ये बैच जरूर आप ज्वाइन करें, वोकेबलरी की जो बैच है, क्योंकि, अ, ग्रामर का, ग्रामर में मैक्सिमम क्या होता है, जब हम अनसीन पैसेज सॉल्व करते हैं तो जब English grammar की बात करते हैं तो English grammar में ग्रामर एक जगह पर है, लेकिन एंटोनिम सिनोनिम्स पूछ लेता है, वो पूछ लेता है डिसीव्ड का, अ, उल्टा क्या होता है, तो आपको आना चाहिए। तो सब पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द हो गए, फ्रेजेस और आपको इडियम्स पूछ ली उसने, मुहावरे और कहावत पूछ ली, वन वर्ड आपको पूछ लिया, है ना। तो ये सारी की सारी वोकेबलरी बैच में ना, अ, सारा हमने कवर अप करवाया है और ये बहुत काम की चीज है। इसलिए मैं चाहता हूं कि एक बार आप वोकेबलरी, ये बैच जो है ना, दो महीने की बैच होती है, इसमें, आ, टीचर आपको बताता है कि किस तरीके से हम वर्ड्स को याद कर सकते हैं, हम किस तरीके से एक हिंट मिल सकते हैं आंसर लगाने के। तो that would be much better. In the end आप ये ग्रामर बैच ज्वाइन कर ही चुके होंगे, जो हमारी ग्रामर बैच है जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इस बैच में, तभी तो आप यहाँ पर हैं। लेकिन अगर अभी भी ज्वाइन नहीं की है तो ये जरूर ज्वाइन करें। इसमें सबसे काम की चीज़ पता है क्या है? सबसे काम की चीज़ आपकी है टॉपिक वाइज लाइव टेस्ट। ये टेस्ट बहुत काम के, बहुत काम के, क्योंकि टेस्ट जब आप पचास, एक टॉप, एक टॉपिक पर पचास क्वेश्चन बने, जब बार बार टेस्ट देंगे ना तो पचास अलग अलग तरीके के क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे। टेस्ट में पचास डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे तो डेफिनेटली आप इतने मजबूत हो जाएंगे, इतने स्ट्रांग हो जाएंगे कि एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन का आंसर पहले ही बता देंगे। बाकी Practice Sheets, नोट्स है, हम आपके लिए अवेलेबल रहेंगे, कोई दिक्कत आती है तो वी आर ऑलवेज देयर। चलिए कमेंट में करके बताइए आज की क्लास कैसे लगी आपको, कुछ चेंजेस बदलाव चाहते हैं तो कमेंट में जरूर बताइए, बाकी अप्रिशिएट कर देंगे तो अच्छा लगेगा, ठीक है। Thank you so much guys, please take care. और ऐसे लोग जो English grammar जिनको कठिन लगती है, आसान भाषा में सीखना है, ये कोर्स उनको जरूर आप बताएं, लिंक शेयर कर दें वीडियो की, ताकि वो लोग भी इंग्लिश घर बैठे सीख पाएं। Thank you so much.